T20 मैच भी टाई हो गया भाई साहब, वहां तो चलो super over था, वो भारत जीत जाता है। ODI मैच भी टाई हो गया। इंडिया वर्सेस श्रीलंका के जो मुकाबले हैं, ये वाली जो मतलब जो श्रृंखला है, जो दौरा है इंडिया टूर टू श्रीलंका, भाई is it on steroids? सच्ची बताओ। चोपड़ा जी की Cricket चौपाल में आप सभी का हाथ जोड़ के स्वागत है। और कह रहा हूँ आ गया हूँ वापस, अब ये वाली पूरी श्रृंखला करूंगा, कल का मैच भी करूंगा, सात वाला मैच भी करूंगा। Honestly it's good to be back. आप लोगों ने प्यार भी बहुत भेजा, एक्स पे तो बहुत ही भेजा। अब ये यूट्यूब का वीडियो आप देख रहे हो, फेसबुक पे देख रहे हो, तो बता देना कि यहाँ कमेंट सेक्शन में कि देखा आपने, अच्छा लगा तो ठीक है, नहीं लगा तो, तो भी मत बताना यार, इस बार छोड़ देना। I have not commented for a while. पर इस मुकाबले की अगर बात करें, बड़ा इंटरेस्टिंग है एक्चुअली। प्रेमदासा स्टेडियम की कहानी रही है कि टॉस जीतो बैटिंग करो। ये बात हमें कल अक्स ने भी बताई थी कि बैटिंग कर लो क्योंकि बाद में चीज नहीं होते हैं, ये इतिहास है इस मैदान का। तो श्रीलंका टॉस जीतता है, बैटिंग करने का फैसला करता है। भारत की टीम बड़ी इंटरेस्टिंग थी यार। सबसे पहली बात तो ये जो गौतम गंभीर साहब के जो एरा में जो शुरुआत हुई है, यहाँ थोड़े से इंटरेस्टिंग एक्चुअली डेवलपमेंट्स हैं कि इस मुकाबले में ऋषभ पंत तो नहीं खेलते हैं, के एल राहुल खेलते हैं, बतौर कीपर खेलते हैं, पर शिवम दुबे खेलते हैं। टी ट्वेंटीज़ वो नहीं खेल रहे थे और यहाँ पे उनको पहले ही मैच में खेलने का मौका मिलता है। वॉशिंगटन सुंदर यहाँ खेलते हैं और तीन स्पिनर्स के साथ भारत उतरता है, तो वो तो I am sure condition supply वाली कहानी है। भारत को पहले गेंदबाजी करनी पड़ती है जिसमें मोहम्मद सिराज अच्छा भी कर देते हैं। पहले दस ओवर में सैंतीस, इकतीस, पैंतीस, सैंतीस ऐसे ही रन बनाए थे सामने वाली टीम ने। लगातार इंटरवल पे विकेट्स गिरते भी रहते हैं। अक्षर पटेल, बापू, एक एक करके मैं एक्चुअली ये थोड़ा सा फोकस करते हैं। पहले तो बापू, बापू इस पिच पे खेलने ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है यार। उनको कैसे मारो मेरी समझ के परे है, क्योंकि लंबे कद के हैं, बड़ी तेज़ गति से गेंदबाजी करते हैं और बड़े अच्छे टप्पे पे करते हैं। कोई बॉल टर्न हो रही थी, कोई बॉल सीधी रह रही थी, अतिरिक्त उछाल उनको मिल रहा था, तो उनको खेलना बहुत मुश्किल था। तो ऐसे में ना, चाहे वो पथुम निसंका हो या फिर सदीरा समर विक्रमा हो, और नहीं समझ में आ रहा था कि कैसे हम रोटेट करें स्ट्राइक, मनूवर कैसे करें स्ट्राइक। तो ऐसी वाली पिच पे Axar Patel is absolutely unplayable, मतलब अनप्लेएबल या फिर क्या अनस्कोरेबल। उनको आप आसानी से रन्स उनके सामने नहीं बना सकते, ऐसा उन्होंने करके बताया। सदीरा समर विक्रमा को उन्होंने आउट भी किया। बाद में आके उन्होंने एक और विकेट चटकाया। इनफैक्ट उन Commentary में तो पहली उन्होंने बॉल डाली थी, मैंने कहा था आज दो विकेट लेगा बापू, पक्का पक्का लेगा। भाई ने दो ही ली वैसे, तालियां। दूसरे स्पिनर में हमने वॉशिंगटन सुंदर को देखा। अब सुंदर साहब भी बॉल, बॉल अच्छी करते हैं, उनका है, उनके पास वो, वो क्षमता है, वो भी ऑलमोस्ट लाइक अगर अक्षर पटेल लेफ्ट आर्मर हैं तो वही ऑलमोस्ट आपको Washington Sundar as an off break bowler मिलते हैं, similar height, similar high arm action, वैसी ट्रैजेक्टरी पे गेंद। पर उनके सामने हमने फिर भी बल्लेबाजों को थोड़ा सा और जोखिम उठाते देखा, ऐसे रिवर्स स्वीप मारते देखा, थोड़ा स्वीप मारते देखा। Pathum Nissanka played really well, उन्होंने बैटिंग बहुत बढ़िया की। मेरा तो दिल धड़क रहा था, मैंने कहा ये बैटिंग भी अच्छी कर रहा है भाई, कहीं ये दो सौ ही ना बना दे, क्योंकि एक तो इनका दो सौ भी है इस साल उनका ODI Cricket में। पर when he was given out, I mean umpires call, वो not out भी करार दिए जा सकते थे। अगर भारतीय बल्लेबाज होते तो हम कहते यार किस्मत खराब थी, पर पथुम प्लेड वेरी वेल। और फिर जब टीम फंस गई थी, विकेट्स गिर गई थी, चरित असलंका आउट हो गए थे, ऐसे कैच पकड़ा के चले गए थे, टीम धड़ाम थी।
Dunith Wellalage. Wellalage is an absolute superstar है बच्चा यार। इंडिया की पंजा एक बार विकेट खोले थे उन्होंने, इस बार उन्होंने 67 not out बनाए यार, और बड़े अच्छे तरीके से बनाए। अब मुश्किल पिच है, कुलदीप यादव, वाशिंगटन सुंदर, अक्षर पटेल, बट बड़े अच्छे से मनूवर करते हैं। पेस को इस प्रकार से कुछ जयसूर्या वाले शॉट खेलते हैं और अंत तक बने रहते हैं, 230 तक पहुंचा देते हैं अपनी टीम को। 230 in my opinion was a very very decent total, और पूरे 50 ओवर खेलना I thought was an achievement, क्योंकि एक जगह जहां आप खड़े थे कि लगा कि 40 में आउट हो जाओगे, वहां पे आप पहुंच जाते हैं 230 तक। I thought outstanding. एक गलती हुई, एक गलती ये हुई कि थोड़ा एक मोमेंटम शिफ्टिंग एक ओवर था वो शुभमन गिल को दिया गया था जिसमें 14 रन बने थे, एंड I was wondering कि क्यों करा रहे हैं। I think India took the foot off the pedal. India ने कहा ये काम तो आसान से है, 100 पे 5-6 हो रहे हैं, ये तो क्या है 150 पे ऑल आउट हो जाएंगे, तो 170 नहीं तो 190, ये टीम नहीं खेलेगी 50 ओवर। किसी को हल्के में मत आंको, पहली एक ये सीख थी। Mohammed Siraj, Arshdeep Singh in the end, कुल मिला के भारत जो है वो मतलब 230 चेज करने निकलता है, और उसमें Rohit Sharma, and that's my second big point take away. अगर पिच जो है वो बल्लेबाजी के लिए थोड़ी सी भी खराब लगती है, थोड़ा सा लो स्कोरिंग गेम है, तो आप रोहित शर्मा की जो पारी है ना, वर्थ इट्स वेट इन, मतलब 24 कैरेट गोल्ड यार, क्या बैटिंग करता है बंदा। शुरुआत में ऐसे पिटाई करनी शुरू करते हैं कि प्लान्स को डीरेल कर देते हैं, बहुत सुपर स्पीड पे बैट, बैटिंग करते हैं। 10 में 70 हो गए थे शुरुआत में, वही चौके चौके मार रहे थे। शुभमन गिल ऐसा लग रहा था अरे यार सेम ही पिच है, सेम बॉलर्स हैं, ये इतना संभल के खेल रहे हैं और रोहित इतना खुल के खेल रहे हैं। He's got that kind of game, he's absolutely stellar. उनका जो अर्धशतक था वो एक्चुअली आपको ब्रीद करने का मौका देता है, समय देता है कि आप टाइम भी ले लो, सेट भी हो जाओ, कोई दिक्कत नहीं, अंत तक खेल सकते हो आप, क्योंकि वो अलाउ करते हैं आपको। पर शुभमन गिल पावर प्ले निकल जाता है, उसके बाद एक खराब शॉट, वो आउट होते हैं। विराट अच्छा खेल रहे थे actually, Virat was playing really well. Rohit बीच में आउट होते हैं, वो स्वीप मारते आउट हो जाते हैं, वेलालागे के सामने आउट होते हैं। फिर एक साझेदारी बनती है, साझेदारी is Virat Kohli and Shreyas Iyer, both look good. और ये दो बार काम हुआ भारतीय पारी में। विराट कोहली आउट होते हैं, अगले ओवर में श्रेयस अय्यर आउट हो जाते हैं। श्रेयस अय्यर को अंदर आने वाली फास्ट बॉलर गेंद आउट कर देती है, विराट कोहली को पीछे जाके वो वनिंदु हसरंगा आउट कर देते हैं। आ, फिर आप फंस जाते हैं, फिर के एल राहुल, अक्षर पटेल को ऊपर भेजा जाता है, उससे पहले वॉशिंगटन सुंदर को ऊपर भेजा जाता है। तो ये एक और बड़ा था कि यार वॉशिंगटन सुंदर ऊपर क्यों आए हैं, जब आपको लेफ्टी चाहिए तो वहाँ शिवम दुबे भी थे, आपने उनको नहीं भेजा, आपने इनको भेजा। उसके बाद जब वो आउट हो जाते हैं तो फिर श्रेयस अय्यर आते हैं, उसके बाद के एल राहुल और अक्षर पटेल आते हैं। फिर आप सोचते हो आपने यार शिवम दुबे को क्यों नहीं भेजा। I mean these are some questions हैं, वो मंथन करने के लिए आपको ये गौतम दे रहे हैं सामान की, जरा बात कीजिए क्योंकि कुछ अलग है। आप शिवम दुबे को नंबर 8 पे तो नहीं खिलाना चाहते ना, आप चाहते हैं कि थोड़ा ऊपर बैटिंग करें फिर, लेकिन आप उनको अक्षर के बाद भेज रहे हैं, फिर आप वॉशी को ऊपर भेज दे रहे हैं। पंत को नहीं खिलाते हैं पर आप दुबे को खिलाते हैं, दुबे को थोड़ी सी bowling actually he took a wicket as well. अच्छी साझेदारी, मैच कंट्रोल में केएल राहुल आउट होते हैं, अगले ओवर में अक्षर आउट हो जाते हैं। केएल राहुल बस वनिंदु हसरंगा, चरित असलंका आउट कर देते हैं अक्षर पटेल को। फिर वही जो हुआ जो पहले कोहली और अय्यर के साथ हुआ, वही होता है केएल राहुल और अक्षर पटेल के साथ।
You nose dive again, वहाँ से थोड़ा सा आपको बचाते हैं शिवम दुबे, पर अंत में आके वो आउट होते हैं लेग बिफोर। डीआरएस का इस्तेमाल, सही इस्तेमाल, चरित असलंका को विकेट, नेक्स्ट बॉल पे एक और विकेट। कप्तान जो है, हम सब सोच रहे थे कि इतनी ऑफ स्पिन क्यों कर रहे हैं, पर एक बार पहले भी उन्होंने भारत के खिलाफ चार विकेट ली थी, उन्होंने यहाँ पर भी विकेट चटकाई। अंत में वो अर्शदीप का शॉट भी, I mean let's not talk about that at all. दूसरे एंड पे सिराज रह जाते हैं, अभी गेंदें भी बची थी। कुलदीप तो ऑफकोर्स वनिंदु हसरंगा की गेंद पे क्या बॉल थी एक्चुअली, वो टॉप ऑफ ऑफ पे जाके लगती है। Wanindu Hasaranga in the end outstanding effort उनका रहता है। दुनित वेलालागे का मैन ऑफ द मैच वाला परफॉर्मेंस रहता है। Bharat will have a lot to think यार, क्योंकि इसके बाद ना सिर्फ पांच ODIs हैं बिफोर द चैंपियंस ट्रॉफी, यहाँ पे दो और हैं और फिर तीन हैं इंग्लैंड के सामने, दैट इज इन फेब्रुअरी। तो फिर यहाँ कुछ ज़्यादा करने को है नहीं, अब सोचना तो पड़ेगा कि हम क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं। और पहला मैच तो टाई हो गया, तो अब श्रृंखला भी हो सकता है कि टाई होके ख़त्म हो जाए, वरना दोनों मैच जीतने पड़ेंगे अगर इस श्रृंखला जीतनी है तो। हम्म लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो, नोटिफिकेशन घंटी बजाओ और बताइए ज़रा कि मैच देखा था, नहीं देखा था तो कल का तो पक्का देख लेना, क्योंकि संडे है, सुपर संडे बनेगा इस बार। रोहित शर्मा, विराट कोहली, शुभमन गिल, श्रेयस अय्यर सब रन बनाएंगे, ऐसा मुझे लगता है सच्ची में।